तो दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में आज मैं आपको होम्योपैथी के अंदर एक ऐसी दवा से परिचित कराता हूँ जो जो पथरी की खेती करते हैं। पथरी की खेती करते हैं, यानी कि कहीं भी जो पथरी होती है वो मान लीजिए ऑपरेशन से हो गई ठीक या दवाई से हो गई ठीक, फिर हो जाती है, फिर ठीक हो जाती है, चाहे सर, सर्जरी से और हो, फिर हो जाती है। तो ये प्रवृत्ति चलती ही रहती है। तो इस प्रवृत्ति को ख़त्म करने के लिए, वैसे पथरी के लिए बर्बेरिस वल्गेरियस जो दवा है वो खास दवा है, मैं उसका जिक्र नहीं करूँगा। वो पथरी को बाहर निकालने की दवा है। मैं जो दवा का जिक्र कर रहा हूँ कि एक बार रोगी ठीक होने के बाद अगर इस दवा का इस्तेमाल कर ले तो उसे बार बार या फिर कभी पथरी नहीं होगी। फिर कभी का मतलब दस साल, पाँच साल, ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन बार बार पथरी नहीं होगी और इसको लेने में कोई नुकसान नहीं। जिनको एक दो बार हो चुकी है तो उनको तो लेनी ही चाहिए। बाकी भी जिनको एक ही बार हुई है और कोई ज़रूरी नहीं उनको दोबारा हो, तो फिर भी वो इसकी एक हज़ार में महीने में एक खुराक, तीन महीने तक तीन खुराक लेके बंद कर दें ताकि निकट भविष्य में सुरक्षित हो जाएं। दवा का नाम है फ्रागेरिया। फ्रागेरिया जो दवा है ये इसके अलावा और रोगों को ठीक करती है। मैं पूरा बताता हूँ आपको। फ्रागेरिया औषधि का ये हर जगह मिल जाएगी आपको, लेकिन बड़े शहर में। फ्रागेरिया औषधि का प्रयोग अनेक प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए किया जाता है। ये औषधि विशेष रूप से पाचन तंत्र, आंतरायोजनी ग्रंथियों पर क्रिया करती है, उससे संबंधित लक्षणों को समाप्त करती है। ये औषधि पथरी को गलाकर निकालती है। अगर पथरी भी हो रही है तो इसका 200 पोटेंसी में प्रयोग कीजिए, गला के निकाल देगी।
पथरी को गलाकर निकाल देती है, दांतों पर जमे मेल साफ़ करती है और गठिया के दौरे को रोकती है। ये औषधि शरीर की गर्मी को दूर करती है। स्ट्रॉबेरी के अधिक सेवन से बीमार पड़ने वाले व्यक्तियों में विषाक्त लक्षण पैदा होने पर तथा छपाकी अथवा शीत पित्त के समान दाने आने पर फ्रागेरिया विस्का, इसका पूरा नाम फ्रागेरिया विस्का औषधि का प्रयोग किया जाता है। ऐसी स्थिति में रोगी को फ्रागेरिया औषधि के उच्च शक्ति दी जाती है। इसकी 200 से कम काम में नहीं लेनी चाहिए और पथरी की जो खेती करने वाले हैं या एक बार से दोबारा हो गई है तो उनको इसकी एक हज़ार पोटेंसी महीने में दो खुराक छः महीने तक लेने के बाद फिर भगवान चाहेगा तो न होगी। अटेनम हो तो भी ले सकते हैं। हाँ इसके अलावा उच्च शक्ति में ये अच्छा काम करती है, एड़ियों का फटना, स्तनों में दूध का कम होना तथा बालों का गिरना आदि लक्षणों में फ्रागेरिया औषधि का प्रयोग करने से रोग ठीक हो जाता है। शरीर के विभिन्न अंगों में उत्पन्न लक्षणों के आधार पर फ्रागेरिया औषधि का प्रयोग। मुँह के लक्षणों में जीभ सूजी हुई जरबेरी की तरह जीभ का हो जाना आदि मुँह के रोग के अंदर फ्रागेरिया औषधि का सेवन करने से रोग ठीक होता है। चर्म रोगों के अंदर ठंडी या गर्मी महसूस होना, त्वचा बैंगनी रंग का होना तथा दानेदार फुंसियां जैसे दाने निकलना, पूरे शरीर में सूजन आ जाना आदि त्वचा रोग के लक्षणों में फ्रागेरिया औषधि का प्रयोग करने से रोग समाप्त हो जाता है। इसकी जो बराबर की दो तुलनीय दवा है वो है एपिस और कैलकरिया कार्ब। ये लिखते हैं फ्रागेरिया औषधि की तीन शक्ति का प्रयोग किया जाता है, तो अब तीन वाला जमाना नहीं है, है ना। 200 से कम काम में मत लो। और जो ऐसे जो चरम रोग हैं तो इनमें तीस पोटेंसी दिन में तीन बार लो, उसमें हाई पोटेंसी न लें। अगर पथरी को खत्म करना है तो 200 पोटेंसी लें, और दोबारा कभी पथरी न हो तो एक हज़ार या दस हज़ार मैं बता चुका हूँ, उस हिसाब से ले लेवें तो फिर नहीं होगी। अब मैं जाते जाते एक घरेलू नुस्खा अब देखो, कोई चीज़ अगर बोलते हैं ना तो याद आ जाती है, मैं क्या करूँ? कोई दुर्लभ नुस्खा नहीं है, बहुत सरल है। अंगूर की लकड़ी, अंगूर की बेलें जो होती है तो लोहे का जाल बनाया जाता है, जहाँ गार्डन होता है अंगूर का, जहाँ अंगूर पैदा होते हैं तो लोहे के तारों से ऐसे ऊपर छत बनाई जाती है, बड़ी लंबी चौड़ी बनाई जाती है। तो अंगूर की बेल को उसके ऊपर चढ़ा देते हैं, वो उसके ऊपर ही फैलती है, फैल करके गुच्छों के अंदर अंगूर लटकते हैं। तो वो जो बेल फैलती है तो उसके डंठल जो हैं या उसकी जड़ है वो इतनी मोटी होती है, डंठल ये अंगूठे के बराबर के होते हैं। तो ये जहाँ बाग है वहाँ खूब मिल जाएगी आपको, है ना, कोई पैसा कौड़ी भी नहीं लेगा आपको। ज़्यादा लाके भी क्या करना है, करीब पाव भर या 300 ग्राम करीब अंगूर की लकड़ी लाएं। वो डाली की हो, जड़ की हो, कोई की हो, अंगूर की लकड़ी ला करके और उसको गेहूं छानने की उसके अंदर रख करके और गैस चालू करके उसको जलावें। उसके अंदर जलाते हो आप तो कोई ये नहीं कि केरोसिन डाल दें या इस तरह की कोई चीज़ डाल दें, ऐसा नहीं। जब वो बिल्कुल कोयला हो जाए उसको बारीक पीस लें। बारीक पीसने के बाद कांच की शीशी में भर लें, ऊपर लेबल लगा लें पथरी की दवा। तो वो FRAGARIA के बराबर की दवा बनी है। यानी कि जिनको बार बार पथरी होती है तो उसका आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच रात को गाय के दूध से या गुनगुने पानी से एक डेढ़ महीना लेने से पथरी की तकलीफ नहीं होगी। दोस्तों, ये वीडियो दिया घरेलू प्रयोग आपको गिफ्ट में दिया है। अब सब्सक्राइब करना तो आपका काम है।